समापन पे हमने 60-60 सेकंड के दो गेम रखे हैं छोटे-छोटे, जिसमें हम आपको एक नाम लेंगे और आपके मन में जो भी भाव आता है आप मुस्कुराकर उनके बारे में कह सकते हैं। तो एक शब्द मैं लूंगा, सबसे पहला है बाबा बागेश्वर।
बालक मन, बहुत ही प्यारा, बहुत ही सरल। और सिद्धियां विद्धियां तो देखिए मुझे पता नहीं, मेरा ऐसा कोई संपर्क नहीं, ना मैंने जानने की कोशिश करी ना कुछ, बट भगवती अगर करोड़ों करोड़ों लोग में, बुंदेलखंड के एक छोटे से गांव में, एक सामान्य से परिवार के एक लड़के को इतनी लोक मान्यता, लोकप्रियता और लोगों के जीवन में सचमुच आनंद भाव पैदा करने की क्षमता दे रही है, तो ईश्वर को स्वीकार करिए।
ओके, महात्मा गांधी जी।
वो भारत की आत्मा की आवाज़ है। भारतीय आत्मा ऐसी होनी चाहिए जैसे बापू थे। अब दुर्भाग्य यह है, अभी मैं शेख मुजीबुर रहमान की मूर्ति टूटते हुए देख रहा था, तो वो जो हिंसक भीड़ थी जो तोड़ रही थी, उस हिंसक भीड़ के पूर्वजों ने अत्याचार सहे हैं उनके जो उनसे तोड़वा रही है।
मैंने वीके सिंह सर का इंटरव्यू किया था और उन्होंने बताया कि तकरीब जब वो गए थे बांग्लादेश के अंदर तो हर आर्मी के कैंप में महिलाओं को रखा गया था नस्ल बदलने के लिए, केवल बच्चा पैदा करने के लिए।
ठीक है, तो आप देखिए कि जिन्होंने, जिनके माँ बापों ने, जिनके पूर्वजों ने उस शेख मुजीबुर रहमान की ताकत के सहारे जिंदगी का उजाला देखा था, गुलामी से बाहर आए थे, आज उनका ब्रेन वॉश ऐसा कर दिया गया है कि वो तोड़ दिए गए। मेरी आपकी जिम्मेदारी है कि हम भारत में अगर ऐसी कोई सोच रख रहा हो कि एक दिन गांधी के पुतले ऐसे तोड़ेंगे हम, तो उसके खिलाफ हम अपना अस्तित्व लड़ा के खड़े हो जाएं कि जब तक हम जिंदा हैं, जब तक हमारा शरीर है, तुम ऐसा नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
नोबेल पुरस्कार मिला है यूनुस साहब को, सफेद बाल हैं उनके, मुंह में दही जम गई उनके, एक बार नहीं निकला उनके मुंह से कि क्या बदतमीजी कर रहे हो। अरे उनकी लड़की तानाशाह है, उनकी लड़की ने खराब शासन चलाया, उनकी लड़की ने सुप्रीम कोर्ट खरीद लिया, जो भी तुम्हारा आरोप है हो सकता है हो, चलाओ उसके खिलाफ मुकदमा, हरा दो उसे चुनाव। भाग गई वो तो देश छोड़ के आ गई क्योंकि तुमने कह दिया चले जाओ, अब जिसके सहारे देना है दे लो उसको देश। पर ये क्या बदतमीजी कर रहे हो भाई आप? आप एशिया का रोरिंग टाइगर थे, टका रुपए से ज़्यादा मजबूत हो गया। हम ये शर्ट खरीदते हैं, पहन रखी है मैंने, बांग्लादेश की खरीदी हुई, बांग्लादेश से नहीं ली मैंने, लंदन से ली है।
लंदन में ज़ारा के हॉल में गया था, बिक्री थी, ले ली, पहन ली, अच्छी लग गई। अंदर लिखा हुआ मेड इन बांग्लादेश। खुश हुआ, मेरे भाई की है, कोई बात नहीं मुझसे लगे, पर मेरे चाचा के लड़के की है, ऐसे तो लगेगा ना आपको।
हम्म।
खुश हुआ। अचानक आपको याद आया कि हम इस्लाम में यकीन करते हैं भाई, और अगर ये विरोध है, अगर ये विद्रोह तुम्हारा आरक्षण के खिलाफ है, तो हिंदू मंदिर क्यों चल रहे हैं? हिंदुओं की बेटियों के साथ बदतमीजी क्यों हो रही है? 300 साल पुराना एक संगीतकार का घर क्यों जला दिया? हमको ज्ञान मत दो, हमको मत सिखाओ तुम। इसका मतलब अंदर तुम्हारे वही सोचे, क्या बकवास और कैसे चलोगे? चलो अच्छा, तुम्हारी जहालत मुबारक, इधर एक जाहिल है तो उधर भी जाहिल से, कोई दिक्कत नहीं। हम तो सत्य की दीप शिखाएं हैं, हम तो हजारों तूफानों में जिंदा रही हैं, तुम तो जरा से हो, अब तो यूनाइटेड नेशंस भी है, अब तो नाभिकीय ऊर्जा भी है, तब तो खड़ग लेके आता था वो और हमारे सामने ही करता था, लूटता था, सोमनाथ लूट के ले गया, राम मंदिर लूट के ले गया। और वो जाहिल आया था रेगिस्तान से राम मंदिर लूटने के लिए, सोमनाथ लूटने के लिए कि यहाँ का हीरा ले जाऊंगा, मेरी प्रगति हो जाएगी। है? उस राम के माथे पर आज भी 400 करोड़ का हीरा लगा हुआ है और तू आज भी रेगिस्तान में कटोरा लेके घूम रहा है, गधे की पीठ पे घूम रहा है। किसी को लूटने से कोई अमीर नहीं बनता। क्या राम से सीखा होता, क्या सोमनाथ से सीखा होता, यहाँ आके थोड़ा वेदांग जानता, यहाँ आके थोड़ा ज्योतिष जानता, फलित जानता, यहाँ आके थोड़ा वैशेषिक दर्शन पढ़ता, तो तू भी प्रगति के पथ पे होता। तेरे भी श्री हरिकोटा से सुबह दोपहर शाम मिसाइल उड़ रही होती, तेरा भी सत्यम बैठा होता गूगल में, तेरा भी शिवम बैठा होता किसी बड़ी कंपनी में, लेकिन तूने ऐसा किया ही नहीं। तो ये अपने पतन के रास्ते पर हैं। मुझे दुख होता है यूनुस खान साहब जैसे लोगों पर।
शायद इसीलिए वो बनाए गए, उन्होंने शायद अपनी कुर्सी से मोह हो गया होगा। कुर्सी में भी एक ताकत होती है ना सर।
क्या ताकत होती है। मैं तो आज कॉल करने वाला हूँ कैलाश जी को, बड़े भाई साहब हमारे कैलाश सत्यार्थी जी, नोबेल वाले एक दूसरे से परिचित होते हैं, कि वो उनको कॉल करें। बल्कि मैं तो उनसे कहूँगा वो जाएं वहाँ, कोई तो खड़ा हो। नोआखाली में वो खड़ा हो गया चालीस किलो का बूढ़ा, जो भी हो रहा था, दोनों पक्षों ने अपने हथियार फेंक दिए। देश में एक आवाज नहीं है बांग्लादेश में। और मैं तो भारत से भी बड़ा चिंतित हूं कि भारत ने जिस तरह से विरोध करना चाहिए था उस तरह का विरोध नहीं करा। ये कोई सन चौंसठ का भारत नहीं है, ये कोई सन साठ का भारत नहीं है, ये 2025 का भारत है। विश्व की औकात नहीं है हमें आग दिखाने की। मार्केट हमारे ऊपर है, डेढ़ सौ करोड़ लोग हैं, जिसका एप्पल फोन फेंक देंगे कल दुकान बंद हो जाएगी जिसकी। तो हमें अपनी बात कहनी चाहिए वहाँ। अगर एक समाज इतना बड़ा वहाँ पर है जिसकी जड़ें भारत में भी हैं, अगर उसके साथ कुछ गलत हो रहा है तो आंख दिखानी चाहिए। ये किस दिन के लिए पाल कर रख रखे हैं ये राफेल, इनमें क्या है, इन बच्चों से खिलाओगे इन्हें उड़ा के, क्या वो चड्डी घुमा के लाता हूँ आसमान में? ये इसी दिन दिन के लिए है कि बताओ तमीज में रहो, पड़ोस में रहना तमीज में रहो। पहले भी तो ऐसे ही किया था। क्या किया था मैडम गांधी ने?
कितनी गाली दे लीजिए मैडम गांधी को, क्या किया था उसने?
सही सही बात।
यही तो किया था, बदतमीजी कर रहे थे, उसने कहा बदतमीजी नहीं करने दूंगी। और उस समय तो निक्सन था, बिना मिले चली आई थी शेरनी, गई थी यूनाइटेड नेशंस में। नटवर सिंह जी की किताब पढ़िए, one life is not enough, पढ़िए आपने?
या हम्म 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 हम्म।
उसमें लिखते हैं नटवर सिंह कि वहां से आ रहा था कॉल और मैंने पूछा मैडम वहां जाना, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम किसके किसके लिए काम करते हो, मेरे लिए कि निक्सन के लिए? बोलो, मैंने बहस बंद कर दी, क्योंकि प्रेसिडेंट से क्या जगह से आ रहा था कि कम मिल के जाएगी, मिल के जाएगी नहीं जाएगी, गई और बिना मिले चली आई, आग दिखा दी। भूखा नंगा हिंदुस्तान था, कुछ बनाते नहीं थे, कोई सॉफ्टवेयर नहीं बनता था हमारे यहाँ, जूझ रहे थे हम, तब हमने आग दिखा दी थी। अब क्यों नहीं दिखाते भाई साहब आप आग? दिखाइए, आप अपने हिसाब से दिखाइए, जो भी आपका तरीका होता हो। सो इसलिए कोई तो बोलेगा बॉस, हम तो बर्बाद इसी सिलसिले में कि बोलते रहते हैं।
<laughs> खूब बोला हमने, एक वर्ड के लिए कहा था, आपने हमें अच्छे से बोला, अच्छी बात, इसीलिए हमारा इंटरव्यू लंबा चला। <laughs> ओके, नेहरू जी।
एक एक नया बच्चा जब पैदा होता है उसे जैसी नर्स चाहिए, नेहरू जी वैसी मेल नर्स थे।
हम्म हम्म
आज़ाद हिंदुस्तान को जिस तरह के हाथ चाहिए, उन्होंने बहुत ब्लंडर्स की, उनकी बड़ी गलतियां हैं, हर आदमी से होती हैं, टू एरर is human, वो कोई महापुरुष नहीं थे, कोई ऐसा कोई देवता नहीं थे कि उनसे गलती ना होती, घर के बुजुर्ग थे, गलती हो गई, हमारे पिताजी ने भी करी है, गांव में ज़मीन थी दे दी रिश्तेदारी में किसी को, मेरी माँ कहती रहेगी क्यों बेच दी, अठारह बीघे ज़मीन थी, मैं छोटा सा था, मेरी माँ रोने लगी, मैंने कहा क्या हो गया, बोले तेरे पिताजी ने, मैंने चिंता मत कर, मुझे इतना ही मैथमेटिक्स आता था, मैंने छत्तीस बीघे खरीदूंगा, खरीदी मैंने केवी कुटीर में, मैंने कहा यहाँ रहे, अब जब बड़ा हो गया तब खरीदी।
हम्म
मैंने गाली देनी थोड़ी शुरू कर दी अपने पिताजी को कि तुमने अठारह बीघे बेच दी, मेरी माँ रुला दी, मेरी माँ रुला दी। मेरे पिताजी वहां जाते, मैं लोग तो पिताजी माताजी के पुण्य कर्मों के कारण ये पृथ्वी का हिस्सा सेवा करने के लिए मिला है। तो इस आज़ाद भारत के नवजात शिशु को जिस समरसता, जिस सहकार, जिस वैज्ञानिक दृष्टि, जिस प्रगतिशील सोच वाले दो हाथों की आवश्यकता थी, जो ठीक से गर्भनाल काटें अंग्रेजों वाली, जो ठीक से ड्रेसिंग करें, ठीक से दुग्धपान की व्यवस्था करें, नेहरू जी ऐसी मेल नर्स थे।
हम्म हम्म हम्म
दो चार गलतियां नर्स से भी हो जाती हैं, थोड़ा बच्चा रोता रह गया, इस वाले कान में से साफ नहीं करा, हो जाती हैं।
हम्म
अब उसके लिए नर्स को कोई फांसी थोड़ी चढ़ाओगे। अभी गाली देते हैं लोग बाग, चलो भारत है, लोकतांत्रिक है, पर मेरे मन में तो उनके प्रति बहुत आदर है।
सावरकर।
सावरकर की अपनी दृष्टि थी आज़ादी की लड़ाई के लिए, और सावरकर ने जितना संघर्ष किया,
हम्म
अब देखिए इस इंटरव्यू के बाद क्या होगा। यह आदमी बड़ा खतरनाक है, ये गांधी की तारीफ करता है, सावरकर की तारीफ करता है। अबे तुम मूर्ख हो, मैं खतरनाक नहीं हूं। तुम्हें या तो सावरकर चाहिए या गांधी चाहिए, और मुझको इस देश की आज़ादी के लिए दोनों चाहिए थे।
मुझको सुभाष भी चाहिए, मुझे चापेकर बंधु भी चाहिए, मुझे खुदीराम बोस भी चाहिए, मुझे सचिंद्रनाथ सन्याल भी चाहिए, मुझे मन्मथनाथ गुप्त भी चाहिए, मुझे दुर्गा भाभी, मुझे तो सब चाहिए।
हम्म।
सबके सामूहिक आंदोलन से ही इस देश की प्राण चेतना आज़ाद हो पाई, जो पंद्रह अगस्त मना रहे हैं हम लोग। सावरकर ने उस समय जो निर्णय लिया, उसकी तात्कालिक परिस्थितियां कैसी थीं, उन्हें कैसे दो दो बार काला पानी की सजा हुई। एक बार अंडमान जाइए, उस सेल का स्पंदन अनुभव कीजिए जहां एक भाई बंद है और नौ साल बाद अचानक पीछे एक लड़के को देखता है और देखता है तो पहचाना हुआ है, फिर कहता है छोटे तू यहाँ कैसे? बोले भैया मैं भी नौ साल से यही हूँ। ऐसा परिवार देखा है आपने? हो सकता था। और अब ज्ञान लेके वो कागज लेके कि साहब ये कह दिया था वो कह दिया था, ये मूर्खतापूर्ण बात है।
चले, narendra modi जी।
narendra modi भारत में इतने सारे लोगों के प्रिय हैं और भारत के प्रधानमंत्री हैं, भारत के कार्यकारी अध्यक्ष हैं, और वो बहुत सारी चीज़ों में बहुत अद्भुत हैं। बहुत सारी चीज़ें उनमें भी कमी है निश्चित रूप से, जिनके ऊपर चर्चा होती है। इतिहास उनका आकलन करेगा, अभी तो कर नहीं सकता क्योंकि अभी तो प्रधानमंत्री हैं। पद पर रहते हुए किसी का आकलन नहीं होता, पद पर जाने के बाद आकलन होता है। नेहरू जी का भी पद पर रहते हुए नहीं हुआ था, नेहरू जी का जाने के बाद हुआ, अटल जी का पद पर जाने के बाद हुआ। लेकिन फिलहाल जो उन्होंने लोकप्रियता हासिल की 2014 में, वो अद्वितीय थी।
हम्म।
जो प्रोएक्टिवनेस उनमें है वो अद्वितीय है। और ये विपक्ष के नेताओं को उनसे सीखना पड़ेगा कि आयु के सातवें दशक में होने के बाद भी वो जितना श्रम करते हैं, जितने सचेत रहते हैं, आयु के पचासवें और चालीसवें दशक में होने के बाद भी अगर नेता उतना श्रम नहीं करेगा और फिर सोचेगा modi को हरा लें, तो ये तो मुश्किल हो जाएगा। भाई साहब मेहनत तो करनी पड़ेगी। एस्ट्रोटर्फ की हॉकी है,
आपकी तो पकड़ लिया था थोड़ा सा, अयोध्या भी हरा दिया।
ये तो चलता रहता है। अयोध्या हार गए, मैं कहता हूँ हारना जीतना मेरा, मैं आपने मुझसे ये नहीं पूछा कि विजेता या प्रधानमंत्री, आपने पूछा narendra modi कैसे।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी को मैं 2002 से जानता हूँ निजी रूप से, वो भी मुझे 2002 से जानते हैं। तो मैंने उनका संघर्ष देखा है, मैंने उनकी एक दृष्टि देखी है कि मुझे यहाँ पहुँचना है।
हम्म।
वो बड़े बड़े श्रमशील व्यक्ति हैं, बड़े प्रोएक्टिव हैं, उनकी बड़ी नज़र है चीज़ों पर और बड़े क्विक लर्नर हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि वो अहंकार है उनमें, तो अहंकार, अहंकार
ल-, लर्नर तो मैं मानता हूँ, क्योंकि एक गुजराती व्यक्ति अगर मुझसे बेहतर हिंदी बोल रहा है या उनके हाथों के उठने बैठने के जो तरीके हैं वो सीखे हुए हैं, तो मुझे लगता है कि ये चीज़ मैं उनसे सीखना चाहूँगा कम से कम।
नहीं, देखिए वो ये जानते थे कि 10 साल देश में जो सत्ता रही है उसमें प्रोएक्टिवनेस की कमी है। ये बताइए आपने ये आखिरी बार कब देखा था कि किसी प्राइवेट कंपनी के 17 मजदूर एक टनल में फंस जाएं और एक केंद्रीय मंत्री पोर्ट कर दिया जाए एक लोहे के केबिन में कि यहीं रहे, एक मुख्यमंत्री की ड्यूटी लगा दी जाए, सुबह शाम देख के आके निकले कि नहीं निकले, उसी शाम सात घंटे बाद ही पानी पहुंचा दिया जाए, लाइट पहुंचा दी जाए और खाना पहुंचा दिया। कब देखा था आपने आखिरी बार? आपने आखिरी बार कब देखा था कि दो देशों के बीच युद्ध चल रहा हो और बिना यूनाइटेड नेशन से चू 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 रियारा कहे बिना, बिना उस देश से बात किए बिना युद्धक विमान उतारा जाए, अपने भी उठाया जाए पड़ोसियों को भी उठाया जाए। ये आखिरी बार आपने कब देखा था कि एशियाड, कॉमनवेल्थ और ओलंपिक में जाते हुए खिलाड़ियों को जाते वक्त एक आदमी कंधे पे हाथ रख के कि चिंता मत करना बेटा, अच्छे से खेलना, जब हार जाएं तो उनके कंधे पे हाथ रख के कोई दिक्कत नहीं, और जीत जाए तो ना खाना खिलाओ बिठाओ। ये आखिरी बार कब देखा था कि मिशन पे लगे हुए वैज्ञानिक अगर मिशन में फेल हो जाएं तो उनको रोते हुए वैज्ञानिक को गले लगा के कहा जाए कोई बात नहीं, मैं खड़ा हूँ, अगली बार करते हैं, we will do it. ये प्रोएक्टिवनेस है।
अब इस पे दूसरा वाला पॉइंट ऑफ व्यू सर ये आता है कि मोदी जी को कैमरा पसंद है और अच्छा लगता है कि हर चीज़ में वो भी लाइमलाइट में आते हैं, इसी बहाने।
वो भाई तो तुम भी कर लो, कैमरे तो बहुत सस्ते हैं आजकल, तो मोबाइल में ही है, उसी में कर लो, और करते नहीं हो क्या भाई? ये सब ये सब ज्ञान मत दो। देखो खेल है, खेल चल रहा है, राजनीति है, खेल है, मतदान का खेल है, जनता कैसे प्रेम करेगी, जनता कैसे सम्मोहित होगी। अगर मोदी जी को यही आता है और यही चलेगा तो यही सीखो। वो ऐसा हो गया था, मैं तो इसलिए आउट हो गया था, वो मेरे में ऐसा था, मेरा पेन ऐसा हो गया था इसलिए पेपर नहीं लिख पाया था, वो मैं लेट उठ गया था, मेरी कमीज का रंग ऐसा था, ये बहाने मत करो। एकात्म पराक्रम है राजनीति, जैसे क्रिकेट में होता है, हवा चल गई थी, बॉल स्विंग कर गई थी, मेरा पैर पीछे रह गया था, वो भागा नहीं था, ये सब नहीं लिखा जाता रिकॉर्ड में।
ठीक।
रिकॉर्ड में लिखी जाती है सेंचुरी इतनी, जीरो पे आउट इतने। तो भाई साहब अगर एक सत्तर साल से ऊपर के व्यक्ति के संघर्ष, उसकी मेहनत, उसकी सोच को आप मात नहीं दे पा रहे हो सारे मिलके। जैसे अंतिम बात कहता हूँ, पॉलिटिकल बात करने का मन नहीं करता, पर आप इतने प्यार से पूछते हैं सम्मोहक तरीके से। कहते हैं साहब डेमोक्रेटिक नहीं है प्राइम मिनिस्टर, लोकतांत्रिक नहीं है। चलो मान लिया साहब लोकतांत्रिक नहीं है, लोकतांत्रिक मूल्य में आस्था नहीं है उनकी साहब, मान लिया साहब, बिल्कुल मान लिया।
हम्म। हम्म।
वो दो लोग जो चाहते हैं वही करते हैं साहब, बिल्कुल आप जो कह रहे हो शत प्रतिशत। अच्छा आप कितने लोकतांत्रिक हो भाई साहब? आप बंगाल में राज्य करती हैं, आप किसी को पसंद नहीं करती भतीजे के अलावा। आप दिल्ली में राज करते हैं, आप किसी को पसंद नहीं करते खुद के अलावा। आप जेल में बंद हैं फिर भी मुख्यमंत्री रहेंगे। आप उत्तर प्रदेश में, आपको चाचा ही पसंद नहीं था। आप जहां हैं वहां तो आपको अपने बेटे पसंद हैं, पत्नी पसंद है, या आप खुद को पसंद है। आप खुद लोकतांत्रिक है नहीं। आपके यहां कब चुनाव हुए अध्यक्ष के बताओ? आपने कब लोकतांत्रिक बने? अगर वो लोकतांत्रिक नहीं है तो वो उसकी चढ़ती पतंग है भाई, वो प्रधानमंत्री है। तुम जब हो जाते हो तब तो, और जे जो कह रहे हैं भगवान न करे कभी देना, इनमें दो चार को तो मैं निजी रूप से जानता हूं, ईश्वर न करे किसी बड़े पद पे पहुंच गए तो लोग बाग narendra modi को मसीहा मानेंगे कि बड़ा भला आदमी था भाई, माफी मांग लेता था, किसान आंदोलन वापस ले लेता था। लोग कहेंगे भाई मोदी बहुत अद्भुत आदमी था, क्या अद्भुत आदमी था, ये कहाँ से आ गए, इतने बड़े वाले हैं ये। तो भाई साहब, अंग्रेज से गांधी बन के लड़ा जाता है, अंग्रेज बन के नहीं लड़ा जाता।
बढ़िया।
अगर आपको लगता है narendra modi अलोकतांत्रिक है, लोकतांत्रिक हो जाओ, करवाओ चुनाव, तुम ही रहोगे बस। तुम्हें पूरी पार्लियामेंट में कोई नहीं मिलता नेता बनाने के लिए। मैं किसी की भाषा का अनादर नहीं कर रहा, लेकिन बड़ा पक्ष हिंदी सुनता है या अंग्रेजी सुनता है। तुम्हारे पास शशि थरूर भी है और तुम्हारे पास मनीष तिवारी भी है उसी पार्लियामेंट के अंदर, पर नेता बनेंगे वो अधीर रंजन जी, फिर वो माफी मांगेंगे नहीं मेरा हिंदी खराब था इसलिए फंस गया था। अबे भैया तो क्यों दिया था काम? खड़गे साहब आयु हो गई, वरिष्ठ हैं, क्योंकि आपको स्पेस ऐसी किसी आभा को नहीं देना है।
जिससे कंपटीशन हो।
एक हमारे इलाहाबाद के शायर, उनका एक शेर है कि इस धुंधलके में भला कैसे सुझाई देते, इस धुंधलके में भला कैसे सुझाई देते, हम तेरे साथ ना होते तो दिखाई देते।
हम्म।
ये सारे पॉलिटिकल नेता अलग-अलग पार्टी के, ये इनसिक्योरिटी से भरे हुए हैं। और मैं जब सारे कह रहा हूं तो सारे कह रहा हूं, मैं सारी पॉलिटिकल पार्टीज कह रहा हूं।
समझ रहा हूँ।
आप इनके ऊपर से नीचे तक की इनकी कैबिनेट्स जो बना रखी हैं इन्होंने चारों तरफ अपनी, उनके लोग चुन के देखिए, इन्हें इनकी पार्टियों से हटा के चौराहे पे खड़ा कर दीजिए सामान्य वस्त्रों में, लोग समझेंगे मनरेगा के मजदूर खड़े हैं, सुबह ठेकेदार लेके जाएगा इन्हें। इनकी कोई आभा नहीं है। ये पांच आदमी इकट्ठे नहीं कर सकते, पांच आदमी की बात नहीं बदल, बदल सकते, अपनी बात रख नहीं सकते। और जैसे ही कोई ऐसा आदमी ने दिखाई देता है, बोले बस ये खराब है, इसे हटाओ जी, ये नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ वाला भी ये प्रॉब्लम था उसे। अब अगला शिकार कौन है? अगला शिकार वो बालक है जो खुद नहीं पैदा करा, इसकी कुछ औकात भी नहीं है, पर वो थोड़ा लोकप्रिय हो गया है, हीरोइन से ब्याह कर लिया है, रील दिखने लगी। ये नहीं दिखना चाहिए, दिखेगा नहीं, दिख भी नहीं रहा वो। मैंने जब हुआ था मैंने तभी कह दिया, मैंने ये गया, इसको नहीं छोड़ेगा आप।
<laughs> उनकी शादी पे हमको ही बहुत बधाई आई थी।
नहीं, मैंने कहा इसको छोड़ेगा नहीं इसको आप निश्चित रूप से, क्योंकि आप इतने ज्यादा डरे हुए हैं भाई कि आपको आभा बर्दाश्त ही नहीं है किसी की भी। हमने जब कवि सम्मेलन में कविता पढ़ी, लोकप्रिय हुए, तो बत्तीस कवियों ने हमारे खिलाफ फतवा दिया कि ये पढ़ेगा तो हम नहीं आएंगे। हमसे लोग पूछते थे आपका ऐसा किसी, मैंने कहा नहीं, किसी को पिलाओ, किसी को ले आओ, जिसकी मैया ने दूध पिलाया उसको लाओ, लाओ एक लाख आदमी कोटा में, लाओ निम्बाहेड़ा में एक आदमी, तू भी खड़ा हम भी खड़ा, तू जमा हम जमा, तू कितनी देर तक पढ़ता हम कितनी देर तक पढ़ते हैं। यही तो संघर्ष है। योग्य जन जीता है, पश्चिम की उक्ति नहीं, गीता है, गीता है, गीता ये तो कहती है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो बाद में डार्विन हमारी बात गाने लगा। तो इसलिए narendra modi अपने, अपने स्टेडियम में, अपने डी में, अपने प्लेटफॉर्म पे जो कर रहे हैं, उनकी टक्कर का नेता भारत में अभी नहीं है। और वो बनने के लिए उनको मोन और मीडियम जो बदलने पड़ेंगे, मोड मीडियम, वो बदलने को तैयार नहीं है।
ठीक।
वो चाहते हैं उन्हीं के हथियार लेके उन्हें हरा दें। अरे भाई साहब, उन हथियारों पर उनका नियंत्रण है, उन्होंने डिस्कवर भी खुद ही किए हैं, पहनाए भी खुद ही हैं, उन्हें पता है किधर से क्या काट चलती है। तुम करो हमारा वाला चला नहीं।
पहले लड़ाई का मैदान बदलो भाई साहब।
ठीक। कुमार विश्वास के इस इंटरव्यू में मुझे सहवाग और सचिन जैसी आक्रामकता नजर आई। पूरे इंटरव्यू में आप अपनी बातों से, क्योंकि आपके पास शब्दों का चयन बड़ा अच्छा है, आप डोमिनेट भी करते नजर आए।
मेरी गज़ल का एक शेर है, वैसे तो एक उसमें अलग अलग शेर है, लेकिन उसमें शेर यह है कि वो शख्स काम का है, वो शख्स काम का है, दो ऐप भी हैं उसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो शख्स काम का है, दो ऐप भी हैं उसमें, एक सर उठाना दूजा मुंह में जबान रखना।
नहीं, शाबाश।
तो हम में अट्ठानवे गुण हैं सौ में से, दो अवगुण हैं कि एक तो हम सर उठाते हैं और एक मुंह में जबान रखते हैं। और ये दो अवगुण जहाँ जहाँ चलेंगे वहाँ वहाँ हमारी स्वीकार्यता नहीं होगी, और जहाँ जहाँ इन अवगुणों को गुण माना जाएगा वहाँ वहाँ हमारी स्वीकार्यता होगी। लोक में सामान्य लोग इसे गुण समझते हैं तो वो कहते हैं बहुत अच्छा है यार, ये आदमी अच्छा है, सच बोलता है। और संगठनों में यह कि यार ये तो बहुत अवगुण है, पता नहीं क्या बोल देगा, ये पता नहीं क्या कह देगा, तो वो दूर रहते हैं।
नहीं, लेकिन इसीलिए हमने बेस्ट फॉर द लास्ट बचा के रखा था कि एक सेगमेंट छोटा सा साठ सेकंड का बचा हुआ है जिसमें हम आपको थोड़ी बाउंसर और यॉर्कर देंगे।
अभी है,
इतने आसानी से आपको जाने दें फिर बात कैसी, कुछ तो आना चाहिए ना कि हमको भी लगे कि आप थोड़ा फंसे, थोड़ा असहज हुए, थोड़ा परेशान हुए।
दीजिए सर, दीजिए।
तो अब कहानी ये है कि हम दो आदमी का नाम लेंगे, अब वो आपके ऊपर है उस पर कितने करते हैं, और हम आपसे उनमें एक सवाल पूछेंगे, आपका नजरिया होगा। तो पहला सवाल, मनीष सिसोदिया अरविंद केजरीवाल में ज्यादा ईमानदार कौन है?
अब वो तो सरकार वो चला रहे हैं, उन दोनों को पता होगी या सुप्रीम कोर्ट के जज को पता होगी जो जमानत देता है।
साथ तो आप भी रहे।
नहीं, मेरे सामने तो हो रही थी, मैंने बता दिया कि दोनों चोट्टा बना मत करो, तो उन्होंने कहा कि तू निकल ले यहाँ से, मैं निकल लिया। उसके बाद अब कोर्ट जाने, जज जाने, अब वो जज बता देता है कि वो वही जानेगा भाई, मैं तो क्या जानूं, मैंने कागज़ देखे भी नहीं और मेरी कोई रुचि भी नहीं उन कागज़ों को देखने की।
ठीक। राहुल गांधी अरविंद केजरीवाल में विपक्ष का बड़ा नेता कौन बन सकता है?
राहुल गांधी मनुष्य बेहतर है, मैं उनसे भी मिला हूँ, भले आदमी हैं, स्वीट से।
हम्म।
मैंने तो उनके बारे में काफ़ी ख़राब बातें भी बोली थी हीट ऑफ द मोमेंट में जब हम चुनाव लड़े, लेकिन उसके बाद उनका जो व्यवहार रहा मेरे से, बातचीत का, सुनने समझने का, कभी मिल गए सार्वजनिक समारोह में, जहाज फाज में कभी मिल गए, जिस गर्म जोशी से वो मिले और जैसा उनके रिफ्लेक्सेस दिखते हैं, उससे लगता है उनके अंदर ह्यूमन क्वोशेंट ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और राजनीति हो परिवार हो, वो मनुष्यता से ही चलते हैं, धूर्तता से नहीं चलते।
तो एक नाम कौन सा लेंगे विपक्ष जो मोदी जी को टक्कर दे सकता है?
वो जनता तय करेगी इन दोनों, मुझे क्या पता भाई, मैं क्यों, मैं एक वोट देना वाला हूँ, मैं अपनी वोट दे आऊँगा जिसको देनी होगी।
एक फिल्म आने वाली है फ्रीडम एट मिडनाइट, एक बड़ा अच्छा सीन दिखाया गया उसमें जो हमने पढ़ा भी था कि थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में सरदार पटेल पहले प्रधानमंत्री बन सकते थे, गांधी जी ने नेहरू जी को चुना। आज के दौर में अगर आप देखें, बड़ी चर्चा चलती है पटेल नेहरू, पटेल कश्मीर वाले उस पे इशू पर, बस इशू पे, पटेल नेहरू में आप ज़्यादा किससे क्लोज पाते हैं अपने?
देखिए, पहली बात तो क्या है कि सरदार पटेल बहुत अद्वितीय नेता हैं, बहुत अद्वितीय नेता। उनकी जो दृढ़ता है उसके कारण ही भारत के शरीर का निर्माण हुआ है। ये भारत माता का आंचल और फटा हुआ हो सकता था अगर पटेल ना होते तो। उन्होंने जो दृढ़ता दिखाई, जो पैर आगे रखा, चाहे जूनागढ़ रियासत हो, चाहे हैदराबाद हो, चाहे बाकी विलय हो, वो उनकी दूरदर्शिता, बुद्धिमत्ता, भारत का भारत का जो गृह कानून है, जो गृह मंत्रालय इतनी स्मूथनेस के साथ चलता है, उसके पीछे पटेल जी की प्रतिभा लगी हुई है।
भोपाल,
बेहद ईमानदार आदमी, जिनकी बेटी जो है वो सस्ती साड़ी पहन के रहती है, इसलिए कि पिता की सैलरी इतनी है, गरीब की बेटी है ये कहा उन्होंने। आप कभी महावीर प्रसाद त्यागी की किताब पढ़िए, आज़ादी के आंसू, सचमुच में आंसू आ जाएंगे, उसमें ऐसे ऐसे किस्से हैं।
हम्म,
वो जो आप जिक्र कर रहे हैं, इतिहास में एक पन्ना ऐसा हुआ कि पटेल के समर्थन में ज़्यादा लोग थे, फिर नेहरू जी आ गए। जब गांधी 1920 के दशक में भारत में उतर के एक सक्सेसफुल कैरियर छोड़ के अंग्रेजों के राजा के सामने तनकर खड़ा था तो बहुत ताली बजा रहे थे। जब गांधी के सामने चार्ली चैपलिन झुक जाता था और उसने कहा मैंने ऐसा आदमी नहीं देखा अपनी ज़िंदगी में, मेरी गली में कभी मैंने इतनी भीड़ नहीं देखी जब ये फ़कीर उतरा है, तो अब तो आप बहुत ताली बजा रहे थे। जब आइंस्टाइन जैसा बड़ा वैज्ञानिक कह रहा था आने वाली सदियां इस बात पर भरोसा नहीं करेंगी कि हाड़ मास से बना हुआ एक ऐसा आदमी भी पृथ्वी पर चला था, तब तो आप बड़ी तालियां बजा रहे थे। अब आपको अपने हिसाब से निर्णय सोचने करने, तो आप गांधी की भूलों पे और गांधी की चीज़ों पे तबसरा करने बैठे। मेरा काम ही नहीं है यार ये कि मैं पटेल को और सुभाष को और नेहरू को और सावर को तुलनात्मक करता हूँ।
ठीक बात,
मेरे घर के बुजुर्ग थे, कोई ताई जी का लड़का था, कोई चाचा जी का, कोई बाबा बाबा वाले थे, सब बहुत अच्छे थे। इन्होंने मुझे ऐसा घर दिया है, इसमें थोड़ा सा कोना आ गया है, इसमें गीलापन आता है, इसमें ये है, मैं इसके लिए उन्हें गाली नहीं दूंगा। मैं अपना कौशल, अपनी प्रतिभा लगा के इस घर को ऐसा बनाऊंगा कि उनकी आत्माएं जहाँ स्वर्ग में सामूहिक रूप से बैठी होंगी, वो कहेंगी कि बच्चे बहुत अच्छे निकले हमारे।
ठीक बात। अटल जी और मोदी जी में बीजेपी का सबसे बड़ा नेता कौन?
अटल जी तो बहुत बड़े नेता हैं, नरेंद्र मोदी भी बहुत लोकप्रिय नेता हैं। मैं भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा नेता लाल कृष्ण आडवाणी को मानता हूँ, क्योंकि लाल कृष्ण आडवाणी का ही चमत्कार था कि उन्होंने नहीं, लाल कृष्ण आडवाणी का चमत्कार था कि उन्होंने भारत में प्रो कांग्रेस और एंटी कांग्रेस राजनीति को प्रो बीजेपी और एंटी बीजेपी बनाया।
लोग कहेंगे गौतम गंभीर वाला बयान था ये।
एक लंबे समय तक इस देश में राजनीति ये चलती थी, प्रो कांग्रेस पार्टियां होती थी, एंटी कांग्रेस पार्टियां होती थी। आज क्या है, प्रो बीजेपी पार्टी और एंटी बीजेपी पार्टी है। और संगठन बनाने वाला व्यक्ति होता है जो नेता ज़्यादा पैदा करता हो। आडवाणी जी ने नेता बहुत पैदा किए। आडवाणी जी जब राष्ट्रीय अध्यक्ष थे तब आप राष्ट्रीय महासचिव सोचिए कौन कौन थे। सुषमा जी थी, उमा जी थी, प्रमोद जी थे, एक से एक तोप। आडवाणी जी के समय में जो राज्यों में मुख्यमंत्री बने वो कितने लोकप्रिय नेता आगे चल के बने। तो संगठन जो बनाता है नेता के रूप में पूछा आपने, शासक नहीं पूछा मुझसे।
हम्म,
अटल बिहारी वाजपेयी अद्भुत प्रधानमंत्री रहे, उनके निर्णयों ने बड़ा, हाँ मतलब मुझे लगता है कि तुलनात्मक दृष्टि से आडवाणी जी ने जो निवेश किया इस पार्टी को खड़ा करने में, इसके संगठनात्मक ढांचा खड़ा करने में, जैसे मध्य प्रदेश को भारतीय जनता पार्टी का मायका कहा जाता है, कुछ भी आंधी तूफान आए वहां नहीं हिलता, क्योंकि वहां आज भी अगर दस नल गांव में आए हैं तो ये कहाँ गढ़ेंगे, ये विचार विधायक जी नहीं कर सकते, पार्टी का काडर करता है।
बीजेपी का सबसे बड़ा नेता कौन? हाँ,
तो वो जो निटिंग की गई है वो उनकी युति में, क्योंकि अटल जी तो निश्चिंत लोकप्रिय नेता थे, भाषण देना जाना, संगठन का काम तो सदा उनके हाथ में था। तो ये दोनों भी बहुत पावरफुल, बड़े लोकप्रिय, बड़े लोकख्यात। अटल जी की तो क्या ख्याति है, मतलब अभी तक भी उनका शरीर नहीं रहा लेकिन उनका यश आज तक है। और narendra modi की लोकप्रियता तो असंदिग्ध है ही। लेकिन मैं मानता हूँ कि संगठनकर्ता के रूप में, एक पार्टी के नेता के रूप में आडवाणी जी ने जो काम किया वो इस पार्टी में मील का पत्थर है, जो शायद अब दोबारा करने की आवश्यकता है जब पार्टी इतना विस्तार पा गई है। जैसे गंगा चलती है तो उसमें बीच बीच में नदियाँ अलग अलग जगह से मिलती हैं, लेकिन वो अंत में एक गंगा बन जाती है। तो इसके एकरूप करने के लिए वो जो पार्टी की रीति नीति और कार्य संस्कृति है उसको सिखाने के लिए और उसमें घुलने मिलने के लिए जो बाहर से लोग आ रहे हैं, लगातार लोग आ रहे हैं, उसके लिए मुझे लगता है कि पुनर् एक फिर ऐसे लीडर की आवश्यकता है, ऐसे कुछ लोगों की आवश्यकता है जो उसे बनाए इस तरह।
हम्म। राहुल गांधी या प्रियंका गांधी, दोनों में किसकी अगुवाई में कांग्रेस की सरकार आ सकती है?
वो तो उनका आंतरिक मैटर है कि वो किसको देखते हैं। प्रियंका जी के पास अपनी दादी की छवि की लोकप्रियता भी है और वो जानती भी हैं कि बोला कैसे जाता है। राहुल भी जिस तरह से ग्रो कर रहे हैं, जिस तरह से
आपको लगता है राहुल जी डिफीट कर पाएंगे आने वाले टाइम में?
नहीं, राजनीति में तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम जब चौदह में चुनाव लड़े थे तो हमारा कहना क्या था उनसे? हमारा कोई था नहीं, हमें तो भेजा गया था। हमारा कहना यह था कि देश को समझना है तो नीचे उतर के समझिए, सिर्फ एक वंश में पैदा होने के कारण नेता मत बनिए। और पिछले दस वर्षों में उन्होंने ये किया कि वो नीचे जा रहे हैं, समझ रहे हैं। उनकी समझ में कोई कमी हो सकती है कई बार, कई बार ज़्यादा हो सकती है, लेकिन जिस तरह से पार्लियामेंट में बोल रहे हैं, जिस तरह से जा रहे हैं,
फिर आप लोग क्यों कहते हो कि वो misfit, he is a good guy but he is not fit for politics?
क्योंकि पॉलिटिक्स में अच्छे लोगों की इस समय कीमत है नहीं, जो भले लोग हैं उनकी कहाँ कीमत है। और उनकी आ, पार्टी में देखिए, भारतीय जनता पार्टी में जेपी नड्डा जी का कार्यकाल समाप्त हो गया।
हम्म।
आप अपने सारे पत्रकारों के घोड़े दौड़ा लो और मुझे एक नाम दे दो कि ये ये बनेगा पार्टी अध्यक्ष।
नहीं पता, ये तो वो खुद भी कहते हैं बार बार, नहीं पता आपको, आप नेक्स्ट नहीं कर सकते।
नहीं पता, कांग्रेस में ऐसा नहीं हो सकता।
बाकी सारी पार्टियों में अब नहीं हो सकता।
तो यही यहाँ आके ही खेल खत्म होता है।
वामपंथी और बीजेपी तो अटल जी का भाषण है कि केवल हम और वामपंथी रहेंगे क्योंकि हमारे हमारे संगठन में डेमोक्रेसी है।
तो ये देखिए, जब तक आप ये नहीं करेंगे तब तक आप चमत्कारिक पुरुषों के बलिदानों के भरोसे रहेंगे कि भाई श्रीमती इंदिरा गांधी जी दिवंगत हो गई, आवेग आया तो राजीव गांधी जी बन गए, राजीव गांधी जी के ऊपर एक कायराना हमला हो गया तो पीछे से आवेग आया तो नरसिंह राव जी संभालने लगे। तब तक आपका यही चलता रहेगा। आप अपनी पार्टी में लीडर्स पैदा करिए, नेता पैदा करिए, जनता में वो इस बात से विपरीत पैदा करिए कि वो आपसे कितना सहमत हैं और कितने असहमत हैं। पार्टी से सहमत होनी चाहिए, उसकी लाइन से सहमत होनी चाहिए, आपका काम हो जाएगा।
लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है।
अभी भी लास्ट है क्या?
जिन्ना ने माउंटबेटन से यह कहा कि अगर आपको हिंदुओं की बात करनी है तो सावरकर से बात कीजिए, सावरकर रिप्रेजेंट करते हैं, don't talk to Gandhi Nehru, they don't represent Hindus. आज के दौर में कई लोग कहते हैं कि हिंदू ही हिंदू सबसे बड़ा खतरा है, बाकी नहीं है, अपने ही खतरे हैं।
एक चर्चा चलती है हिंदू खतरे में, कई लोग रोज सुबह ट्विटर पर उठ के डाल देते हैं हिंदुओं को जगाने आए हैं। डू यू बिलीव हिंदुओं पे खतरा है या हिंदुओं को लेकर लोग वैसे वोकल नहीं होते? क्योंकि आपने भी बीच में बांग्लादेश का कई बार जिक्र किया कि जब बाकी जगह होता है तो सब एक साथ आते हैं। इंडिया में भी आपने देखा होगा, एक बॉक्सर भी थी, मुस्लिम थी, महिला पुरुष होने पर विवाद था, कम्युनिटी ने सपोर्ट किया। हमारे यहाँ से चलता है कि हिंदुओं का खतरा है, हिंदू यूनाइटेड नहीं होता। आपको लगता है खतरा वतरा कुछ है या यही खूबसूरती है जो आपने?
आपने कभी किचन में काम किया है?
हाँ
चाय किसमें बनती है? फ्राई पैन में।
हाँ,
और दूध किसमें गर्म होता है? बड़े पतीले में। दूध में बहुत देर लगती है, खड़ा रहना पड़ता है, हो रहा है गर्म, हो रहा है गर्म। और चाय यूं लगाई, दो तीन बात सुनी, इधर उधर गए, तब तक तो फुरफुर फुरफुर होने लगता है। तो हिंदुत्व तो बड़ा पतीला है, बहुत देर में गर्म होता है, बहुत देर में उफान आता है इसमें। बड़ा विचार है, पुराना है, खूब सारे लोग हैं, 200 करोड़ लोग पूरी दुनिया में हैं, बात फैलते में देर लगती है। बाकियों में तुरंत चेतना आ जाती है, तुरंत बात आ जाती है। तो उस प्रतिक्रिया को इधर रिफ्लेक्ट करने की छटपटा, हाँ इधर छटपटा लेना बहुत बेकार की बात है कि साहब ऐसा नहीं हुआ।
बड़ा खूबसूरत एग्जाम्पल दिया आपने।
और दूसरा, आत्म परिशोधन से ही होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदू वहां मारे जा रहे हैं, भाई हमने तो यहाँ पर भी बोला ना कि अगर आपने चूड़ी पहनाते हुए चार लड़कों को सड़क पर थपड़िया दिया, बीस लड़कों ने मिलकर, तो हमने तो उसके खिलाफ भी बोला।
हम्म।
आपने एक साइकिल चोर को मारते समय जय श्री राम के नारे लगाए, तो सबसे पहले हमने बोला ना उसके खिलाफ। खूब गालियां पड़ी हमें। हम राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में बुलाए गए, हम ही ने बोला ना राम मंदिर के बारे में कि भाई तारीख नहीं बताएंगे, क्योंकि हमें दुख था। तुम तो बोलोगे नहीं ना, तुम तो पार्टी का कैडर हो, मंडल अध्यक्ष हो, तुम कैसे बोलोगे? तुम्हारी हिम्मत का कल निकाल दिए जाओगे। हम खड़े हैं, हमें नहीं चाहिए तुमसे कुछ भी। तो हमने बोला, हम बोलेंगे। जब आपने सरकार बनाई महबूबा मुफ्ती के साथ, तो हमने बोला कि बुआ के भतीजे अफजल गुरु पे चुप है, तो बहुत गाली पड़ी, अरे यार हमारे बारे में ऐसे कैसे। जो प्रभारी थे वहां के हमारे मित्र, उन्होंने मुझसे एक दिन कहा, अरे भाई साहब आप क्यों पीछे पड़े रहते हैं हमारे?
हम्म।
भाई मैं ही पीछे पड़ूंगा, आप तो राष्ट्रीय महासचिव हैं, आपकी तो हिम्मत नहीं बोलने की। यार वो औरत अफजल गुरु को शहीद कह रही है और अफजल गुरु को देश हत्यारा मान रहा है, और आप चुप हो की सरकार बनानी है। फिर टूट के फिर बोले आप भाई साहब आप बोल पाए, ठीक बोल पाए, तो हम ही बोलेंगे, इसलिए हमें मत दबाइए, हमें गाली मत दीजिए। तो मैं ये कह रहा हूँ कि हिंदुत्व के लिए नहीं कह रहा, अगर अल्पसंख्यक वहां मारा जा रहा है तो लानत है यूनुस खान के नोबेल पुरस्कार पर। जो आज गए वो मंदिर जाकर उन्होंने कहा है, ये बात पहले दिन करनी चाहिए थी। इसी जामिया में भारत विभाजन के समय भीड़ लग गई गेट पर, आपको पता है ये बात? एमओ मथाई की किताब पढ़ी है, my days with Nehru. Nehru को फोन आया कि जामिया पे भीड़ लग गई है, दंगाई आ गए। नेहरू जी ने पहली बार कहा, उनके पिताजी की रिवॉल्वर उनके पास थी, मोतीलाल नेहरू की। प्राइम मिनिस्टर ने चिल्ला के कहा कि मेरी रिवॉल्वर निकालो, रिवॉल्वर निकालो। फिर वो नहीं मिली, जैसा भी हुआ भागते हुए गए और गाड़ी लेके भागे। पटेल को पता चला, पटेल ने पुलिस को कहा भागो, प्राइम मिनिस्टर अकेला भाग गया। और गेट पर जीप लगा के जीप के पर खड़े होकर कहा मुझे मारो पहले। अंदर से वाइस चांसलर का फोन आया था, जिसको मारना है मुझे मारो। और भाषण दिया और भीड़ संभल गई और चली गई। यह आस्था थी। नेहरू मारे भी जा सकते थे, गणेश शंकर विद्यार्थी मारे गए थे।
लेकिन नोएडा में बैठकर दोनों पक्षों के मीडिया कोऑर्डिनेटर्स से दलाली की बात करके खबर प्लेस करने वाले पत्रकार गणेश शंकर विद्यार्थी की छाया भी नहीं है। गणेश शंकर विद्यार्थी थे, हैं और रहेंगे। ऐसे ही मैं इसलिए कह रहा हूं कि जितने लोग हैं यूनाइटेड नेशंस के दरवाजे पे जाएं, एक लाख हिंदू इकट्ठा हो गए, मुसलमान भी जाएं, सिख भी जाएं और कहें बांग्लादेश में क्या हो रहा है, ये
तो, तो गाजियाबाद में टेंट मार रहे हैं
ये किसको मार रहे हैं?
और फिर खुद व्हाट्सएप पे वीडियो भेज रहे हैं, खबर चलवा दीजिए।
नहीं तो वो तो देखिए, वो तो छोटी छोटी नेतागिरी है, लोग बाग अपनी अपनी करना चाहते हैं हर घटना से।
नहीं, उसका विरोध करने पे गाली हमको ही पड़ी है।
उससे क्या, अब अगर आप गालियों से चिंतित हैं, देखिए एक बात सदा ध्यान रखना, आप मुझसे छोटे हैं, अगर दोनों तरफ के जाहिल आपको गाली दे रहे हो तो रोज मिठाई खाइए शाम को कि मजा आ गया। आप सच्चे तभी हैं जब जाहिल आपको गाली दें। हमको दोनों तरफ के देते हैं, सुबह उठकर रोज देते हैं हमें गाली, हम बड़े खुश रहते हैं क्योंकि वो जाहिल हैं, वो दोनों तरफ एकदम पागलों की तरह अटे पड़े हुए लोग हैं। तो हिंदू धर्म बड़ा है, विराट है, सहिष्णु है, पर सचेत है, और मैं नहीं मानता कि वो खतरे वतरे में है। उसे सतर्क और सचेत रहने की आवश्यकता है। और मुझे अपने धर्म का किसी दूसरे धर्म का रूपांतरण नहीं चाहिए भाई साहब। मेरा धर्म जैसा था वैसा है। जैसे किसी ने कहा था हमको कि काशी को कोटो बनाना है, कह रहे थे, हम गए थे काशी, तो मैंने कहा भाई काशी को काशी रहने दीजिए। अभी मैं ऋषिकेश में क्या क्या आया कि ऋषिकेश को, हरिद्वार को पर्यटन केंद्र बना, भाई साहब पर्यटन के लिए मसूरी भेजो, लैंसडाउन भेजो, इसे आध्यात्मिक नगरी रहने दो। यहां आने पे आदमी के अंदर चुलबुल ना उठे कि बियर किधर है। यहाँ तो बियर की बोतल सहारनपुर से लाया हो तो ऋषिकेश में घुसते ही छूट जाए हाथ से, हरिद्वार में घुसते ही छूट जाए और क्या अब नहीं पीऊंगा जीवन में यार, ओहो, आध्यात्मिक स्पंदन पैदा होना चाहिए इसके अंदर। तो हिंदुत्व को किसी दूसरे धर्म का प्रोटोटाइप नहीं बनना और ना बनने देना। जिनका प्रोटोटाइप बनने के लिए कह रहे हो वो तो वैसे ही फजीते में, जहां जाओ वहीं फजीता कर रखा है। हम तो कम से कम ऐसे नहीं है। आपने कभी नाम सुना हमारा बाहर विदेश में? दुनिया के देशों में आप भी गए होंगे, मैं भी चालीस देशों में गया हूँ, मुझे सदा तारीफ मिली है, very humble, very good people, very good neighbour. मुझे ऐसा ही देश चाहिए, ऐसे ही लोग चाहिए।
Thank you so much Kumar Vishwas ji.
बहुत धन्यवाद आप सबका। मैं कुछ ऐसा बोला हूँ जो आपको रुचिकर ना लगा हो तो सबकी जिम्मेदारी इस सुदर्शन व्यक्ति को है, और जो कुछ अच्छा लगा हो उस सबका श्रेय मुझे दे दीजिएगा। बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much sir, lovely talking to you.